नमस्कार, मैं नेहा भारद्वाज आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। इस वीडियो में हम लोग मोहन राकेश द्वारा रचित नाटक आषाढ़ का एक दिन इसको समझेंगे। आषाढ़ का एक दिन त्रिकोणीय नाटक कहा जा सकता है। इसके अगर प्रथम रूप को देखेंगे तो इसमें एक युवक है कालिदास, जो अपने गांव में शांतिपूर्वक जीवन गुजार रहा है और अपनी कला विकसित कर रहा है। वहाँ उसका एक युवती मल्लिका के साथ प्रेम संबंध भी है। नाटक का पहला मोड़ तब आता है जब दूर उज्जैनी के कुछ दरबारी कालिदास से मिलते हैं और उसे सम्राट चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के दरबार में चलने के लिए कहते हैं। कालिदास संकोच में पड़ जाता है। एक तरफ उसका सुंदर शांति और प्रेम से भरा गांव है का जो जीवन है और दूसरी तरफ उज्जैनी के दरबार में भावी सफलता का अवसर भी है। मल्लिका तो यही चाहती है कि जिस पुरुष से वह प्यार करती है उसे जीवन में सफलता मिले और वह कालिदास को उज्जैनी जाने की राय देती है। भारी मन से कालिदास उज्जैनी चला जाता है। नाटक के दूसरे रूप में पता चलता है कि कालिदास की उज्जैनी में धाक जम चुकी है और हर ओर उसकी ख्याति फैली हुई है। उसका विवाह उज्जैनी में ही एक आकर्षक और कुलीन स्त्री से हो चुका है। वहाँ गांव में मल्लिका दुखी और अकेली रह गई। कालिदास और उसकी पत्नी अपने एक सेवकों के दल के साथ कालिदास के पुराने गांव आते हैं। कालिदास तो मल्लिका से मिलने नहीं जाता है, लेकिन उसकी पत्नी मिलने जाती है और मल्लिका से सहानुभूति भी जताती है। नाटक के अंतिम रूप में कालिदास गांव में अकेले ही आता है। मल्लिका तक यह खबर पहुंचती है कि कालिदास को कश्मीर का राज्यपाल बना दिया गया था, लेकिन वह सब कुछ त्याग करके आ गया है। अब निसहाय मल्लिका की भी शादी हो चुकी है और उसकी एक छोटी सी बेटी है। कालिदास मल्लिका से मिलने जाता है, लेकिन मल्लिका के जीवन की इन सच्चाइयों को देखकर पूरी तरह निराश होकर चला जाता है, वापस लौट आता है और नाटक इसी तरह समाप्ति पर पहुंच जाता है। आषाढ़ का एक दिन मोहन राकेश का पहला नाटक है और यह नाटक अपने लेखन के समय से ही हिंदी समीक्षा के केंद्र में लगातार बना रहा है। इस नाटक में राकेश ने कालिदास तथा अन्य चरित्रों के माध्यम से कुछ ऐसे बिंदुओं को कथ्य बनाया है जिसका संबंध आधुनिक युग के सामान्य मनुष्य की मनः स्थिति से है। व्यक्ति की प्रामाणिकता क्या है, यह कैसे और किन स्थितियों में खंडित होती है, नारी और पुरुष के लिए प्रामाणिकता के क्या अर्थ होते हैं और सत्ता सृजन के साथ ही जटिल संबंध जैसे मूलभूत प्रश्नों को इस नाटक में बेहद बारीकी के साथ उठाया गया है। अस्तित्ववाद एक यूरोपीय दर्शन है जिसका आरंभिक उद्घोष 19वीं शताब्दी में हीगेल के बुद्धिवाद के विरुद्ध सोरेन किर्केगार्ड ने किया था, लेकिन अस्तित्ववाद को प्रसिद्धि 20वीं शताब्दी के आरंभ में मिली और इस दौर में कई अस्तित्ववादी चिंतक भी हुए, जिनमें सर्वाधिक महत्व था जीन पॉल सार्त्र का और इसके अतिरिक्त थे अल्बेयर कामू जैसे विचारक भी इस दृष्टिकोण से संबंध रखते थे। सार्त्र और कामू को साहित्य में नोबेल पुरस्कार भी दिया गया।
आषाढ़ का एक दिन पर अस्तित्ववाद का क्या प्रभाव है? तो अस्तित्ववाद की संकल्पनाएं क्या है? तो मनुष्य की आत्मनिष्ठता पर अत्यधिक बल देते हुए मानव के वस्तुकरण का प्रचंड विरोध किया गया है। मानव केंद्रित दृष्टिकोण है, अर्थात वह संपूर्ण जगत में मानव को सबसे अधिक महत्व प्रदान करता है और मानव एकमात्र साध्य है। सार्त्र का दावा है कि ईश्वर नहीं है, अतः मनुष्य स्वतंत्र है। तो स्वतंत्रता का क्या अर्थ हुआ कि चयन की स्वतंत्रता। स्वतंत्र व्यक्ति वह है जो उपयुक्त विकल्प का चयन अपनी अंतरात्मा के अनुसार करता है, ना कि किसी बाहरी दबाव में। मनुष्य के निर्जन दो कारणों से प्रभावित होते हैं। पहला है अन्य मनुष्य, दूसरा है भौतिक परिस्थितियाँ। सार्त्र के अनुसार निर्णय या चयन चाहे जितनी भी समझदारी से लिया जाए वह अपूर्ण ही होता है। जीवन में कोई भी चयन एक स्थिति के बाद वेदना पैदा करता है, विशेषतः वह चयन जो किसी दबाव में किया गया हो। दोनों विकल्प साथ साथ चुने नहीं जा सकते हैं, इसलिए महान से महान व्यक्ति भी व्यक्तित्व विभाजन का शिकार होता है। इस कारण हर व्यक्ति आधा अधूरा है और यही आधे अधूरेपन की समस्या अस्तित्ववादी नाटकों में स्पष्टता दिखाई पड़ती है। विसंगति बोध। तो अस्तित्ववाद में विसंगति बोध की चर्चा अक्सर की जाती है। इसका प्रयोग दो तीन अर्थों में हुआ है। पहला अर्थ है अतार्किकता। यह जगत विसंगतिपूर्ण है क्योंकि इसमें कोई तार्किकता नजर नहीं आती है। मनुष्य का जन्म, उसकी मृत्यु दोनों उसके नियंत्रण से बाहर है। यह भी विसंगति है। विसंगति का सबसे प्रमुख अर्थ है निरर्थक जीवन को ढोते जाना की त्रासदी। मनुष्य जैसा जीवन जीना चाहता है वैसा जी नहीं सकता, क्योंकि शेष व्यक्तियों का अस्तित्व उसकी स्वाधीनता को सीमित कर देता है। इसलिए सार्त्र ने अपने एक नाटक में कहा है, the other person is hell for me. मनुष्य समाज के बिना रह नहीं सकता है और सामाजिक दबाव उसे उसके अधिकार के साथ जीने नहीं देता। यही अंतराल विसंगति है, जैसा वह है और जैसा उसे होना चाहिए का अंतराल। तो क्या अर्थ हुआ इसका? इसका अर्थ हुआ कि साधारण मनुष्य जो है वो अपना पूरा जीवन विसंगति में ही गुजार देते हैं, क्योंकि उसे लड़ने के लिए कुछ बड़े निर्णय लेने पड़ते हैं जिसका साहस हर किसी में नहीं होता है। कुछ व्यक्ति बड़े निर्णय लेकर विसंगति से लड़ते हैं, जबकि फिर वे किसी दूसरी विसंगति के शिकार हो जाते हैं। कामू का प्रसिद्ध कथन है कि विसंगति ना व्यक्ति में है ना समाज में है, वह तो दोनों के साथ होने की अनिवार्यता में है। अपनी अंतरात्मा के विरुद्ध लिए गए किसी निर्णय से धीरे धीरे ऐसी परिस्थितियां बनती है कि उनके साथ समंजन की प्रक्रिया में वह खुद से दूर होता चला जाता है और एक लंबे अंतराल के बाद स्थिति यह हो जाती है कि वह अपने मूल व्यक्तित्व को पहचान नहीं पाता है। वस्तुतः ये सब समस्याएं निर्णय लेने की प्रक्रिया के अनिवार्य परिणाम हैं।
कुछ लोग इन वेदनाओं से बचने के लिए अपनी स्वतंत्रता से पलायन करते हैं और अपना निर्णय लेने का अधिकार किसी अन्य व्यक्ति या परंपरा को सौंप देते हैं। इस स्थिति को सार्त्र ने आत्मप्रवंचना कहा है। इस स्थिति में वेदना कम नहीं होती है, सिर्फ उसका रूप बदलता है, क्योंकि निर्णय कोई भी ले वह अपूर्ण ही होता है और वेदना उत्पन्न करता है। अपने निर्णय लेने का अधिकार किसी अन्य को सौंपने से मनुष्य का वस्तुकरण भी हो जाता है, क्योंकि वस्तु का अर्थ ही है जिसके संबंध में निर्णय कोई और लेता हो। कालिदास के बाहरी जीवन की सफलताएं बढ़ती जाती है, किंतु आंतरिक जीवन में उसका निरर्थकता बोध भी बढ़ता जाता है। गलत निर्णयों का स्वाभाविक परिणाम यह होता है कि व्यक्ति का जीवन विसंगतियों से भर उठता है। विसंगति बोध एक निरंतर चलने वाली छटपटाहट होती है, जिसमें जो मैं हूँ और जो मुझे होना चाहिए था में निरंतर संघर्ष चलता रहता है। विसंगति को बदलने के लिए बहुत कठोर निर्णय लेने पड़ते हैं, जो सामान्यतः संभव नहीं होते हैं। कालिदास का संपूर्ण जीवन विसंगति का ही जीवन है। व्यापक अर्थ में मल्लिका और विलोम भी विसंगति बोध से भरा जीवन जी रहे हैं। विसंगतिपूर्ण जीवन का स्वाभाविक परिणाम है मनुष्य का अपने व्यक्तित्व से अलग हो जाना। इसे आत्मनिर्वासन या अजनबीपन भी कहते हैं। मुक्तिबोध के यहाँ भी यही समस्या मार्क्सवाद से आई है, जबकि आषाढ़ का एक दिन के कालिदास का आत्मनिर्वासन अस्तित्ववादी बोध से प्रभावित है। आधुनिक जीवन में व्यक्तित्व का अंतर्विभाजन एक सामान्य समस्या है, जिस पर अपने अपने तरीके से प्रसाद ने कामायनी में और मुक्तिबोध ने ब्रह्मराक्षस में भी दिखलाया है। मोहन राकेश ने यहाँ व्यक्तित्व विखंडन और अधूरेपन की समस्या सबसे अधिक मुखर रूप से व्यक्त की है। आषाढ़ का एक दिन स्वाधीन भारत के जिस मध्य वर्ग की नियति को प्रस्तुत करता है, उसकी चेतना में वे सभी पक्ष उपस्थित हैं जिन्हें अस्तित्ववादी चिंतकों ने जीवन के विश्लेषण में उभारा है। इस नाटक में प्रामाणिकता की खोज, चयन की स्वतंत्रता, आत्मनिर्वासन, विसंगति बोध, विडंबना बोध और अधूरापन पता चलता है। अब समझेंगे आषाढ़ का एक दिन उसकी संवेदना। तो सबसे पहले क्या है, सृजनशीलता और सत्ता का द्वंद्व। तो गांव में आत्मीयता है पर आजीविका नहीं है, शहर में आजीविका है पर आत्मीयता नहीं है। दूसरा है प्रामाणिकता की खोज। तो प्रत्येक पात्र कहीं ना कहीं प्रामाणिकता की खोज में बेचैन है। मल्लिका आरंभ में ऐसा एहसास दिलाती है कि उसकी प्रामाणिकता खंडित नहीं हो सकती है। उसका कहना क्या है कि क्या अधिकार है उन्हें कुछ भी कहने का, मल्लिका का जीवन उसकी अपनी संपत्ति है। तो इस एहसास के बावजूद मल्लिका का वास्तविक जीवन जो है वो अस्तित्ववादी दृष्टि से अप्रमाणिक ही है। अनगिनत दबावों के सामने मल्लिका एक ऐसा चयन करने को मजबूर है जिसमें प्रामाणिकता किसी न किसी रूप में खंडित होती है, उसे वैश्या बनना पड़ता है।
प्रेम के दो अलग अलग मूल्य। तो प्लेटोनिक प्रेम जो भावना के स्तर से शुरू होकर उसी स्तर पर बना रहा, मल्लिका का प्रेम है। उसका प्रेम जीवन की जरूरत नहीं है, जीवन का आधार है और वह स्पष्ट करती है कि मैं टूट कर भी अनुभव करती रही कि तुम बने रहो, क्योंकि मैं अपने को अपने में ना देखकर तुम में देखती रही। इसके विपरीत कालिदास के लिए प्रेम जीवन का एक हिस्सा है, आधार नहीं है। उसमें मल्लिका से जुड़ाव तो है पर त्याग की भावना नहीं है। अगला बिंदु है गांव एवं शहर की प्रवृत्ति एवं व्यक्ति के पारस्परिक संबंध। तो गांव में व्यक्ति खुद को प्रकृति का उसका नियंता मानकर नहीं चलता है, बल्कि उसका हिस्सा मानता है। परंतु शहर के व्यक्ति के लिए प्रकृति एक जरूरत की वस्तु है जिसे वह अपने तरीके से नियंत्रित करना चाहता है। आगे है पीढ़ी अंतराल की समस्या। तो इसमें यथार्थ और कल्पना का द्वंद्व जो है वो अंबिका और मल्लिका के बीच में है। फिर है सत्ता एवं नौकरशाही का चरित्र। तो नाटक में सत्ता के चरित्र का सूक्ष्म विश्लेषण किया गया है और सत्ता का यह चरित्र आज के समय में भी उतना ही यथार्थ प्रतीत होता है जितना नाटक के लेखनकाल या कालिदास के समय में रहा होगा। अस्तित्ववाद दर्शन की छाप। तो नाटक के प्रमुख चरित्र अपने आप से अजनबी महसूस करते दिखाई देते हैं। किसी प्रश्न पर मल्लिका उत्तर देती है कि जानते हो, मैंने अपना नाम खोकर एक विशेषण उपार्जित किया है और अब मैं अपनी दृष्टि में नाम नहीं केवल विशेषण हूँ। तो यह नाटक अस्तित्ववाद के दर्शन की भारतीय समाज की स्थितियों के साथ अंतःक्रिया पर आधारित एक स्वाभाविक नाटक है। साहित्य की अन्य विधाओं के विपरीत नाटक में दो प्रकार की भाषाएं काम करती है। पहली भाषा शब्दों की भाषा है तथा दूसरी भाषा अभिनय की भाषा है, जिसे नाट्य भाषा कहा जाता है। तो यह नाट्य भाषा कई स्तरों पर एक साथ गतिशील होती है। पहला क्या है कि मेघ गर्जन, वर्षण इत्यादि से दृश्य और पात्रों की मनोदशा का वातावरण तैयार होता है। दूसरा क्या है, अनुपस्थित पात्र को उपस्थित कर देती है और चेतना का केंद्र बनाती है। फिर पहले अंक में क्या होता है, दो दीपक है और आखिरी अंत में एक। इसके बाद शारीरिक चेष्टाओं तथा आंगिक अनुभवों से पात्र अपने भाव को व्यक्त करते हैं। विलोम क्या है, एक असफल कालिदास और कालिदास एक सफल विलोम। तो यह पंक्ति आषाढ़ के एक दिन का बीज वाक्य है। मोहन राकेश ने इस कथन के माध्यम से यह संकेत किया है कि किसी भी मनुष्य की पहचान जिन गुणों और अवगुणों से होती है वे उसकी निजी संपत्ति ना होकर उसकी सामाजिक आर्थिक परिस्थितियों के क्रम में प्राप्त होने वाला अन्य उत्पाद कहलाता है। वस्तुतः अस्तित्ववादी भावबोध की दृष्टि से कोई भी व्यक्ति मूलतः अच्छा या बुरा नहीं होता है। उसके जीवन की उपलब्धियां और अनुपलब्धियां ही उसे बुरा या अच्छा बनाती है। निक्षेप के माध्यम से मोहन राकेश ने यह भी कहा है कि योग्यता एक चौथाई व्यक्तित्व का निर्माण करती है, शेष पूर्ति प्रतिष्ठा द्वारा होती है। यही कारण है कि विलोम का विलोमत्व उसकी विफलताओं से पैदा होता है, तो कालिदास का कालिदासत्व उसकी सफलताओं से।
कालिदास और विलोम दोनों का जुड़ाव मल्लिका के साथ है, पर किसी का भी पूरा जुड़ाव नहीं है। कालिदास व विलोम के इस युग में नायकत्व व खलनायकत्व की संकल्पनाएं परस्पर घुलनशील होकर विलीन हो गई है। अंतिम स्थिति में तो प्रभाव यह है कि दर्शक तय ही नहीं कर पाता है कि इनमें से किसमें नायकत्व की मात्रा ज़्यादा है और किसमें कम है। अतः यह नाटक चरित्र प्रधान होने से ज़्यादा स्थिति प्रधान नाटक कहा गया है। यहाँ तो प्रतीकात्मक तौर पर वे चरित्र हैं जो स्वाधीन भारत के शहरी यथार्थ में अपनी मध्यम वर्गीय परिस्थितियों में निरंतर जूझ रहे हैं, जो मौका पड़ने पर नायकत्व या खलनायकत्व किसी भी स्थिति में जा सकते हैं और चाहे किसी भी और स्थिति में जाए, अंततः अधूरेपन की नियति झेलने को अभिशप्त हैं। आषाढ़ का एक दिन की रंगमंचीयता क्या है? तो मानव तत्व और शब्द तत्व पर आधारित रंगमंच बनाने की दृष्टि, जहां पश्चिमी रंगमंच की दृश्य योजना और तकनीक का प्रयोग ना किया जाए, कम से कम संसाधनों के साथ संश्लिष्ट प्रयोग किया जा सके। तो चलिए इसके महत्वपूर्ण बिंदु को समझेंगे। कथानक सरल है क्योंकि इसमें कोई अवातर कथा नहीं है। अवातर कथा ना होने के कारण नाटकीय प्रभाव कमजोर नहीं पड़ता है। संवाद योजना इसकी मंचीय सफलता का एक बड़ा कारण है। संवाद बेहद प्रभावशाली है। चूँकि उज्जैनी और कश्मीर को दिखाया नहीं गया है, इसलिए तीसरे अंक में कालिदास को सफाई देने का पूरा मौका दिया गया है और इसका परिणाम यह हुआ है कि स्वगत और एकालाप की अधिकता के कारण तीसरे अंक पर अत्यधिक दबाव पैदा हो गया है। रंग संकेत अत्यधिक मात्रा में दिए गए हैं, जो भारतीय परंपरा की दृष्टि से एक मौलिक विशेषता है। कहीं-कहीं तो संवादों से ज़्यादा रंग संकेत हो गए हैं। आकस्मिकता का भी प्रभावशाली उपयोग है। विलोम हमेशा तभी आता है जब कालिदास उपस्थित होता है। बच्चा ठीक तभी रोती है जब कालिदास अथ के आरंभ करने की बात करता है। इतना ही नहीं, बादल भी चरित्रों के मूड के अनुसार ही गरजते बरसते हैं। यह नाटक बॉक्स सेट थिएटर के अनुरूप लिखा गया है, किंतु इसमें रंगमंचीय संभावना इतनी अधिक है कि ओपन एयर थिएटर या मुक्ताकाशी रंगमंच पर भी इसने सफलता सिद्ध की है। और ऐसा इसलिए हो पाया है क्योंकि नाटककार ने रंग निर्देशन की सुविधाओं का भरपूर ख्याल रखा है। साथ ही नाटक में तीन अंक हैं, किंतु दृश्य सिर्फ एक है। भाषा कसी हुई है। प्रसाद की भाषा की तुलना में कुछ कुछ तत्समी होने के बावजूद यह बोधगम्यता की दृष्टि से सरल है। चरित्र योजना बेहद प्रभावशाली है। सभी चरित्र सहज और स्वाभाविक है और इसके अतिरिक्त चरित्रों की संख्या जो है वो बेहद कम है तथा गौण चरित्रों को एकदम महत्व नहीं दिया गया है। दृश्य विधान बेहद सरल है, जिसे आयोजित करने में निर्देशक को कोई समस्या नहीं होती है। केवल तीन चादरें हों, दो दीपक हो, एक पुराना पलंग हो, एक चौकी तथा कुछ कपड़े हों तो नाटक का मंचन कभी भी किया जा सकता है।
नाटक का आकार सीमित है, इसे खेलने के लिए सिर्फ दो घंटों की ज़रूरत होती है और इतना समय निकालना दर्शकों के लिए कठिन नहीं है। आषाढ़ का एक दिन की क्या प्रासंगिकता है? तो काल का अतिक्रमण करके भी अपनी प्रासंगिकता बनाए रखता है यह नाटक। इतिहास का प्रयोग रोमानियत या ऐतिहासिक ज्ञान को साहित्य के माध्यम से दिखलाने के लिए नहीं किया गया है, बल्कि यहाँ इतिहास का प्रयोग सिर्फ उपयोगितावादी नज़रिए से किया गया है। मोहन राकेश ने स्वयं लिखा है कि उन्होंने कालिदास का चरित्र इसलिए चुना क्योंकि रचनाकार की पीड़ा को व्यक्त करने हेतु उन्हें इससे बेहतर कोई प्रतीक नहीं मिला। उनके अपने शब्दों में यह नाटक आज का तथा आज के लिए नाटक है। इस प्रकार आज के समय की प्रासंगिकता क्या है? तो सत्ता के चरित्र का सूक्ष्म विश्लेषण, अनुस्वार, अनुनासिक, प्रियंगु। मूल समस्या क्या है? व्यक्तित्व के विखंडन, आत्मनिर्वासन और विसंगतिपूर्ण जीवन, भूमंडलीकरण और प्रवासन की समस्या। फिर है पीढ़ी संघर्ष, तो उम्र का अंतराल कैसे वैचारिक मतभेदों को जन्म देता है मल्लिका और अंबिका के बीच में। फिर है मनुष्य एवं प्रकृति के संबंधों का सवाल। इसके बाद सत्ता और सृजनात्मकता के तनाव की समस्या, इसमें आज साहित्य के आश्रय या संरक्षण की जो समस्या है। आषाढ़ का एक दिन स्वतंत्रोत्तर भारत के मध्य वर्ग की ही एक अजब दास्तां है। जाहिर है अपने कलेवर में बिल्कुल अलग और अनूठे मोहक रोमांस के वातावरण और यथार्थ के तीखे दंश से युक्त है। मोहन राकेश ने कहा है कि मैं व्यक्तियों की यंत्रणा की कहानियाँ लिखता हूँ जिससे समाज की विडंबना सामने आती है। इन सब के अतिरिक्त प्रभावित नाटक बतलाता है कि प्रामाणिक जीवन की खोज की प्रक्रिया किस तरह वेदना को जन्म देती है और यह वेदना आज के मनुष्य की नियति है। इस प्रकार की खास जानकारियाँ हमारे चैनल के माध्यम से आपको मिलती रहेगी। हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।